हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Welcome to B P K G S. दोस्तों तो capf का फॉर्म आ चुका है, तो थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ capf का फॉर्म क्या होता है। तो ये जो 15 अप्रैल में चालू हुआ था और ये 18 अक्टूबर 2021 तक लास्ट तक रहेगा, छः बज के तीन मिनट तक। इसके पहले आपको capf का फॉर्म भरना है। इसमें आप असिस्टेंट कमांडेंट बन सकते हैं अगर एग्ज़ाम क्लियर हो गया तो। तो दोस्तों कुछ एलिजिबिलिटी के बारे में बात करते हैं। तो पहला तो ये आप भूल जाइए, ये जो भी है ये पुराना डेट का है, तो इस पे आप ध्यान मत दीजिए। आपको बस याद रखना है कि 21 अक्टूबर लास्ट डेट है और छः बज के तीन मिनट के पहले पहले शाम को आपको भर देना है फॉर्म। जनरल ओबीसी वालों के लिए दो सौ रुपया लगेगा, एस टी एस सी वालों को एक रुपया भी नहीं लगेगा, सस्ता है, फ्री है। और आगे बढ़ते हैं तो टोटल दोस्तों इसमें पोस्ट है हमारा सी capf में 159 पोस्ट है, जिसमें बी एस एफ के लिए 35 पोस्ट दिया गया है, सी आर पी एफ के लिए 36 पोस्ट, सी I S F के लिए 67 पोस्ट, I T B P के लिए 20 पोस्ट और एस एस बी के लिए एक पोस्ट। तो और यहाँ पे कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे हाइट आपका होना चाहिए फीमेल वालों के लिए एक तो एक सौ fifty seven, one fifty seven seventy centimetre और मेल वालों को होना चाहिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर। छाती जो कि चेस्ट होता है मेल वालों को होना चाहिए 80 से लेके 86 सेंटीमीटर के बीच में, और फीमेल का कोई इसमें कुछ नहीं है। 100 मीटर रेस आपको दौड़ना होगा 16 सेकंड में और फीमेल को 18 सेकंड में, दो, दो सेकंड ज़्यादा मिल गया फीमेल वाले को। और आठ सौ, आठ सौ मीटर जो रेस है वो आपको तीन मिनट पैंतालीस सेकंड में मेल वाले को दौड़ना होगा और फीमेल वालों को दौड़ना होगा चार मिनट पैंतालीस सेकंड में फीमेल वाले को। और लॉन्ग जंप जो होगा वो 3.5 मीटर होने वाला है मेल वाले के लिए और फीमेल वाले के लिए होने वाला है थ्री मीटर फीमेल वालों के लिए। और शॉर्ट पुट जो होगा वो 4.5 मीटर आपको फेंकना होगा, ये थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है तो इसमें आप पत्थर लेके ट्राई कीजिएगा। तो मेल वालों के लिए होने वाला है 4.5 मीटर और फीमेल वालों के लिए होने वाला है not eligible, कितना भी आप फेंक सकते हो। तो यही था दोस्तों capf भरिए, सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स में असिस्टेंट कमांडेंट आपको मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ दिया गया है नोटिफिकेशन, वो हम पढ़ते हैं साथ ही साथ। तो candidate read the notification before the apply the UPSC recruitment 2021। Apply online form for capf, online form होगा। आर्म फोर्सेस वेरियस पोस्ट जो मैंने बता दिया आपको। कलेक्ट ऑल दी डॉक्यूमेंट, जैसे कि एलिजिबिलिटी हो गया, बैचलर डिग्री होना चाहिए एलिजिबिलिटी के लिए, जो मैं आपको नहीं बताया मैं बता देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो bachelor degree in any stream recognise university, और फिजिकल एलिजिबिलिटी भी होना चाहिए, फिजिकल डिसेबिलिटी नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप आर्म फोर्स में सर्व करोगे तो फिजिकली फिट होना पड़ेगा आपको। तो दोस्तों बैचलर डिग्री चाहिए, कोई भी रिकॉग्नाइज फॉर्म से कोई भी ग्रेजुएशन चलेगा। और फोटो होगा, साइन आईडी चाहिए।
आईडी प्रूफ होना चाहिए एक, ठीक है। तो बिफोर सबमिट इट, और दूसरा नंबर दोस्तों, जैसे कि फ़ी का स्ट्रक्चर मैंने बता दिया आपको, जनरल ओबीसी वालों के लिए लगेगा दो सौ रुपये और एस टी एस सी वाले लोग के लिए फ्री है, मुफ्त, तो आप जाके भर सकते हो और सी ए पी एफ में अप्लाई कीजिए। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा।